U P में नहीं बंधेगी इंडिया गठबंधन की गांठ, विधानसभा चुनाव का दिखेगा साइड इफेक्ट। पहले एस पी से हुई अनबन, अब आर एल डी से भी हो रही खटास। दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव को लेकर भले ही इंडिया गठबंधन तैयार कर लिया गया हो, लेकिन ये गठबंधन दो हज़ार चौबीस में कमाल कर भी पाएगा, इसकी उम्मीद कम ही दिखाई पड़ रही है। ऐसा कहने के पीछे वजह भी है, जैसे कि आप विधानसभा चुनाव में देख रहे हैं कि कांग्रेस ने किसी भी राज्य में अपने सहयोगियों को तवज्जो नहीं दी है, जिससे वो खासे नाराज नजर आ रहे हैं। खासकर यू पी में एस पी के बाद अब आर एल डी भी राजस्थान चुनाव में केवल एक सीट मिलने के बाद कांग्रेस से खफा खफा दिखाई पड़ रही है।
जो हमें अपेक्षा थी, अपेक्षा के अनुरूप कांग्रेस ने हमें सीटें नहीं दी हैं, बावजूद कि जो हमें मिलना चाहिए था वो उन्होंने नहीं दिया।
यही नहीं, कांग्रेस की एस पी में सेंधमारी से भी समाजवादी पार्टी बौखलाई हुई है और कांग्रेस को धोखेबाज बता रही है।
अरे जब हमें धोखा दे दिया तो तुम कहां के बंसल हो आप? बंसल जी दुखी है, कांग्रेस ने धोखा दे दिया, हमें पहचाना ही नहीं।
शायद कांग्रेस के इसी रवैये को देखते हुए अखिलेश ने यू पी में पैंसठ सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया था, जिसके बाद कांग्रेस ने भी सभी सीटों पर लड़ने की बात कह दी थी। इसके साथ ही कांग्रेस ने एस पी को पार्टी से अलग हो रहे लोगों को लेकर सीख देने भी शुरू कर दी है।
मेरे पास इतने वरिष्ठ नेता आए उनके यहाँ से, तो आखिर उनको देखना चाहिए कि हमारे यहाँ से लोग क्यों जा रहे हैं। ये बड़ी बात है ना कि मेरे यहाँ से अगर कोई जा रहा है, ये विचार करना चाहिए कि आखिर में किस व्यवहार से, किस कारण से मेरे यहाँ से लोग जा रहे हैं।
एस पी और कांग्रेस में मचे इस घमासान के बाद ऐसी संभावना जताई जा रही है कि यू पी में इंडिया गठबंधन की गांठ बंधनी मुश्किल होगी और राजनीतिक स्वार्थों के तहत अगर ये गांठ किसी तरह बंधती भी है तो इसमें तमाम गांठें होंगी।